आप सभी और जिसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल आप यहांपे टाइटल देख रहे हैं 157 की क्रांती और यहांपे इस्पेशल बीपीयसी बिहार जो है यहांपे बिहार सिखषक भरती 33.0 इसके लिए बहुती बेस्ट यहांपे यह हमारा कंटेंट होने वाला है 557 की क्रांती बिल्कुल जी अगर आपने ये नहीं पढ़ा तो समझे कुछ भी नहीं पढ़ा क्यूंकि यहाँ से आपके कुछन बिल्कुल मिलेंगे आपको ठीके यहाँ से और जो है एक आपका भारती रास्त्री आंदोलन यहां से भी बहुत क्यूशन आपके मिलते हैं तो मैंने इसके भी उपर एक वीडियो यहां पे अप्लोड की हुई है बनाई हुई है ठीक है तो आप चेक करके हम आपे देख सकते हैं उसको और वो वीडियो पुरी एक गंटे की और उसमें पूरा महा मेरा थन है वो और उसमे जो है पुरी आपकी भारती रास्तियान दुन के सारे MCQ कवर हो जाएंगे 100 है बहुती बेस्ट कंटेंट है इतना बेस्ट है कि बिल्कुल हर एक छटे होए क्यूशन है जो की एक्जाम में पूछे जाते हैं इस तरह के क्यूशन ठीक है तो आईए फिर यहां पे जिसे आप आप देख रहे हैं टाइटल है ना किस तरह से हैं यह देखो इस तरह के क्यूशन आएंगे 857 का विद्रो कहां से स्राट हुआ 857 विद्रो की समय भारत की गवर्नेस जिनल कौन थे ठीक है तो भाई इस तरीके के क्यूशन देखने के लिए जो है आप हमारे चैनल को सब्सक सर पर्थम किस ने 857 के विद्रो के तुरंत बाद इसे एक रास्ते विद्रो की संग्या दे दी तो ये दी है बिंजामिन बिज्राइली ने ओके तो ए उप्षिन हमारा फ्रेंट्स बिल्कुल यहां पे क्रेक्ट आंसर होगा नेक्स फिर हमारा क्यूशन देखो नीचे यहां पे आपकी हर पीडियेफ में है ना क्यूशन बिलेंगे और फिर नीचे आपको यहां पे जो है आंसर भी शो होगे तो इस तरीके से यह पीडियेफ आपको प्रवाइड हो जागी ओके चलिए नेक्स टे यह पे जो है मेरट में विद्रहो कब आरंब हुआ तो फ्रेंड्स यहां पे जो है मेरट में विद्रहो आरंब हुआ 10 मईए 1857 को कब हुआ 10 मईए 1857 को A option बिलकुल correct answer होगा Next 1857 की क्रांती का चिन क्या निस्चित क्या गया था Special 1857 की सारे MCQ यहाँ पर रहेंगे 1857 की क्रांती का चिन क्या निस्चित क्या गया था कमल एवं चपाती, कमल एवं गुलाब कमल एवं यहाँ पर जो है होगा आपका गेंदा यहाँ फिर चपाती एवं तलबार तो friends यहाँ पर हमारा जो correct answer होगा न वो क्या हो सकता है तो 1857 की क्रांती का चिन यहाँ पर क्या निस्चित क्या गया है तो यहाँ पर कमल एवं चपाती ओके यह जो है 1857 की क्रांती का चिन निस्चित क्या गया है एक क्यूशन यहाँ पर हमारा option right होगा आपको यहाँ पर ध्यान से देख लेने सारे क्यूशन बहुत important और बहुती best content बार बार कह रहे हूं बहुत ज़्यादा best content मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 विद्रोह का सुत्रपात किया वह संबंदी था बिल्कुल आपको यहां पर वीडियो स्किप करेंगे न तो आप अपने एक्जाम भी स्किप कर जाएगे यहां से आपके क्यूशन बनेंगे मिलेंगे आपके दो क्यूशन यहाँ से मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 एशुड में विद्रोहो का सुत्रपात किया वह किस से संबंदी था चो इसी वी ने इसी इनफेंटृस है या फिर आपको बताना है कि करेंग रांवियों आसर इसका क्या होगा सो मंगल पांडे जिसने अकेले थारचो सत्तावर इश्यू में विद्रोहों का सूतर पात किया वो संबंधित था यहां पर किस से वई वो संबंधित था चोंतिस भी नेटियू इन फ्रेंट रिसे ओके तो यह उप्शन क्रेक्ट आंसर और मंगल पांडे से क्विशन ना बने ऐसा तो हो नहीं सकता ओके चले फिर खटा कर तरीकिसे फटा फट तरीकिसे वेडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब आप कर द ब्रेटिश येनिकों एवं भारति सेनिकों के वेतन में भारी अंतर और फ्रेंड्स यह पे जो है भारतियों को इशाय धर्में परिवर्तित करने का प्रियाश तो ठार्चु सतावन की विदरोत का ततकाली कारण क्या था तो बच्चे यहां पे हम बताए आपको ठार्चु वाले जो भी यहां पे उनके वर्क है उनका परियोग आहरम कर दे रहा है यह थार्चु सतावन के विदरों का ततकाली रिजन रहा ओके नेक्स्ट फिर हमारे क्यूशन बनेगा कि अंग्रेजी भारतिय सेना में चर्बी वाले कार्थूसों से चलने वाली एन्फिल्ड जनवरी 1457 फरवरी 1457 तो फ्रेंड्स अंग्रेजी भारतिय सेना में चर्बी वाले कार्थूसे से चलने वाली एन्फिल्ड राइफल यह कब जो है शामिल की गई और यह शामिल की गई जनवरी 1457 ओके तो यहां पिर हमारा सी अफ्शन बिल्कुल ग्रेक्ट आंसर होगा ने तो बच्च आपको बताना है कि भारत के गवंडर्व कौन थे मुलत के यहां पर भात करें हैाथ करी अधर के व मुलत के आगे का नत्थ कवी जहां सता। बहादु शाह का सहयोगा फिर हिंदू मुश्लिम एकता तो बचे इस question का जो correct answer बनेगा वो हो गए यहाँ पर हिंदू मुश्लिम एकता 357 की विद्रहों की शक्ति का सबसे important तत्व यहाँ पर था हिंदू मुश्लिम एकता तो D option सबसे best नहीं हाँ पर हमारा answer होगा ठीके नेक्स फिर बचे question है की 357 की विद्रहों की पूर बिरेटिश भारती सेदामी भारती तथा यूरोपी सिपाहियों का क्या ओसर था 4 अनुपात एक, 5 अनुपात एक, 6 अनुपात एक, 7 अनुपात एक सो बताइएगे यहाँ पर हमारा जो हे 9 क्यूश्टन का जो correct answer होगा बच्चा बहुँ होगा 6 अनुपात एक, C option बिल्कुल correct answer होगा, ठीके क्यूश्टन बहुती इंपोटेंटे, छटेएक क्यूश्टन ने skip नहीं करना अगर skip कर देना तो समझो, गई आप लोग, ठीके next टेंज, 457 की क्रांती की समय भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग, 1457 की क्रांती का बिद्रहों किया, या फिर इन्होंने जो है थारा सो सतावन की क्रांती का समर्थन किया या फिर यह जो है तठस्त रहे या फिर इन्होंने देशी सासकों के विरुत संगर्श किया तो बचे थारा सो सतावन की क्रांती के समय भारत के सिक्सित मध्यम वर्ग ने क्या किया तो यहां पर जो है किसी सामान नी योजना और केंद्री संगाटन की कमी यह फिर इसके परभाव का सामीष्य फिर जंदारों की ऐ स треб हागीता ह॥ कि किसी सामान नी योजना वर केंद्री संगेटन की मुझे एल सफल रहा थो भी राइट होगा नेक्स फिर हमारा इस क्यूश्चन में यहापे बनेगा नेक्स बच्चा हमारा क्यूश्चन है कि वर्स ठारसो सतावन की विद्रहों के निम्न नेताओं में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया तो बच्चे यहापे करेक्ट आंसर क्या होगाows और तात्या तोक्र भ index llक्ष्चि भाई या अफिर मंगल पांड़े तो यहां पर जो हमारा क्रेक्ट आंसर होगा वहुगा मंगल पांड़े तो डियू उप्ष्चन राइब्ड आंसर होगा ठीकए चलिए फिए फिर नेक्स्ट हमारे सेशन का क्यूशन है कि निमने कि तमें किसनी 357 के वीद्रोह को एक सडियंत्र संग्यादी जेम्स आउटरमवे डब्ल्यू टेलर, सर्जोन मार्शल, सर्जोन लोरेंस, टी आर हॉम्श यहाँ पर करेक्ट आउटरमवे डब्ल्यू टेलर, तो इसमें 357 के वीद्रोह को एक सडियंत्र संग्यादी जेम्स आउटरमवे डब्ल्यू टेलर ने, नेक्स्ट फिर हमारा इस सेशन का क्यूशन रहता है कि आधुनिक इतिहासकार जिसने 357 के वीद्रोह को सवतंत्र की पह बने वाल है तो लास्ट तक बने रहना अगर आपको यहां से सफलता चाहिए तो ओके आर्सी मजूमदार, अधुनिक इतिहासकार जिसने 357 के वीद्रोह को सवतंत्र की पहली लड़ाई कहा था तो यह कहा था सावर करने ओके और फिर बच्चे यहें पे हमारा नेक्स्ट कुशन बनेगा और नेक्स्ट कुशन है कि 857 में ब्रेली विद्रोह का नेटा कौन था? खान बहादूर थे, कुवर सिंग थे, मोल भी, एहमन चाहते या फिर बिर जीश कादिर थे तो हम बात करें, 857 में ब्रेली विद्रोह का नेता कौन था? तो यहाँ पे थे ये खान बहादुर ये उप्षिन करेक्ट आंसर होगा ठीक है नेक्स्ट ने बेगम हजरत महल ने थारसो सतावन के विद्रोह का नेतत्व निम्लिकित में से कि शहर में किया था लखनों में, कानपूर में, बनारस या फिर इलाबाद तो बेगम हजरत महल ने थारसो सतावन के विद्रोह का नेतत्व कि शहर में किया था, ये बताना है बस आपको ये किया था लखनों में, कहां पर लखनों में ओके, चले फिर नेक्स देखते हैं क्यूशन नेक्स्ट है कि कानपूर से भारत में थारसो सतावन की करांती का नेता कौन था तो भई कानपूर से भारत में थारसो सतावन की करांती का नेता कौन था नाना शाहेब, तात्या टोपे, कुवर्शिंग या फिल लक्समी भाई तो यहाँ पर राइट अंसर होगा नाना शाहब, ओके ए उप्षन, करेक्ट अंसर यहाँ पर हमारा बन जाएगा और बच्चा फिर इसी सेसन का हमारा नेक्स कुशन आता है, नेक्स कुशन है कि 357 के विद्रों में कानपूर में सेनिकों का नेतत्व किस ने किया था, कुवर सिंग ने, तात्या टोपे ने, लक्ष्मी माई ने, फिर नाना शाहब ने 1857 के विद्रोह में कानपुर में सेनिकों का नेतत्व किस ने किया बच्चा तो यह क्या था तात्या टोपिय ने ओके Next रे फिर क्यूशन 1857 में भारत में हुए विद्रोह के एक नेता तात्या टोपिय का मूनलाम क्या था गोपाल किष्ण गोखली नाना शाहे बालाजी राओ या फिर रामचंदर पांडूरंग तो यहाँ पर हमारा स्कृष्ण का करेक्ट आंसर बने का रामचंदर पांडूरंग ओके चलिए नेक्स्ट रानी लक्षमी बाय का मूलनाम क्या था मनिक यहाँ पर होगा मनिक रने का जे श्री पद्मा तो इन सब को यहाँ पर गोळी मारों यहाँ पर क्रेक्ट आंसर हमारा ए होगा ठीके यही रानी लक्षमी बाय का मूलनाम था नेक्स रेफिर क्युशन बिहार में थारसो सतावन की करांते के नेता कोर्सिंग का देहांत कब हुआ बचा 10 सप्रेल थारसो थावन में 17 जून थारसो थावन में 9 में थारसो थावन में 20 जून थारसो थावन में सो क्रेक्ट आंसर यहां पे होगा 9 में 158 में बिहार में 157 की क्रांती के नेता कोवर सिंग का देहान धुआ था भाई 9 में 158 में सी ओफशन इस दा राइट आंसर होगा ठीक है और फिर नेक्स क्यूशन है कि निम्लिकित में से किस ने 157 में अंग्रेजों से संगर्श किया चंदर सीखर आजात राम परशाद बिसमेल या फिर यहां पे साधत खान या फिर माखनलान चतुरवेदी सो यहां पर हमारे स्क्ष्टन का करेक्ट आनसर होगा साधत खान उकाई इनमें जो है इनोंने 157 में अंग्रेजों से संगर्श किया था कि उन्हें भई सादत खान ने किया था ठीके अंग्रेजों से संगर्स किया था इन्होंने थारचो 57 में आवद की अंतिम नवाप कौन थे भई सिराजूत दोला थे यह फिर आशिफुद दोला थे यह फिर वाज़िद अली शहा थे यह फिर गुंगे नवाप थे तो बच्छ वाजित अली शाहा जोकी अतंत आवत की आखरी शाहषत अ और यह किस के पुत्रते बच्छा अजमत अली शाह के सबसे बड़े पुत्रते ठीक है वाजित अली शाहा नेक्ट फिर क्यूशन बनेगा 357 की गरांती में किसने भाग नहीं लिया ना शाह है प्तात्य टोपे रानी लक्षमी भाई या फिर भगर शिंग तो यहाँ पे देखते ही आपका अंसर बन चाहिए बैर ना साब ने बिलकुल लिया था इन्होंने बिलकुल लिया था यह भी बिलकुल लेकिन भगर शिंग जी ने यहाँ पे जो है कोई भी भाग नहीं लिया तो डीोप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ठीक है नेक्स favor question बनेगा कि पर्धम सवतंतरता संगराम की बात मुगल बहासा बहादूर शाह जफर को निर्वासित क्या गया रंगून में वोट बलेर में काबुल में या फिलंदन में सो फ्रेंड्स पर्थम सवतंतरता संग्राम का बाद संग्राम की बाद मुगल बहाद शाह बहादूर शाह जफर को निर्वासित कब किया गया तो यह किया गया बच्चा कहां पर रंगोन में ठीक है यह उप्शन राइट होगा नेक्स फिर हमारे सेसन का पर 1277 के गदर से पर्भावित नहीं हुआ जहांशी चितोड जग curtis पुडा इंपर रist लग्रत द्र WikUM पर 12 стало होगा पर पर दंब की शेयंड ॠोर मेंशे काव सब сторон के गदर से पर्भावित नहीं हुआ तो ये जो है चितोड यहां पे नहीं हुआ ठीक है वी ओप्षिन क्रेक्ट आंसर होगा नेक्स ने फिर हमारा क्यूशन की ठारो सुस्तावन के बाद निमनी में से किस एक ने इलाबाद में एक दर्बा में ग्रेट बिर्टेन संपर्भू दुवारा भारत सरकार की घरहन की गोशना की ठीक है तो बचें यहां पे हमारा जो है क्रेक्ट आंसर क्या बनेगा यह हमें चूज करना है तो हम देखें ठारो सुस्तावन के बाद में इन में से किस एक ने इलाबाद में एक दर्बाह में ग्रेट बिर्टेन संपर्भू दुवारा भारत सरकार की घरहन की गोशना की थी तो यहां पे होगा लाड़ कैनिंग ओके यह उप्शन हमारा बिल्कुल क्रेक्ट आंसर होगा नेक्स फिर जाती है आधार पर 457 के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयों करने वाले भई यहां पे कौन थे तो जाती हाधार पर हम यहां पे बात करेंगे 457 के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का शहयों करने वाले कौन थे क्या सीख थे या फिर गौर खाते या फिर पठान थे तो ओप्शन यहां पे नीचे दियो है आपको चूस करना है कि कौन-कौन थे कौन नहीं थे है ना एक दो तीन दोनों थे या फिर यहां पे यह दो और तीन यह दोनों थे या फिर एक दो यह दोनों थे या फिर इन में से कोई नहीं या फिर यहां पे यह तीनों ही थे विद्रों के दोरान अनिक भारतिये नरीसों ने बिर्टिस सरकार की साहयता की निमिकित में से किसने मदद नहीं की कस्मीर के शाषक ने मेवाड की राजा ने सतलच के इस पार की राज्यों के सिखों ने या फिर ग्वालियर की सिंध्या ने तो यहां पर बात की जाए थारसु सतावन के विद्रों के दोरान अनिक भारतिये जो कि बिर्टिस सरकार की साहयता की है लेकिन किसने नहीं की तो यहां पर जो हम यहां पर आपको बताएंगे ना मेवाड के जो राजा है इन होने यहां पर जो है ठीक है इनकी हेल्फ नहीं की ठीक है और 457 सिपाई विद्रों की सभी objective question यहाँ पर चल रहे हैं आपके तो आपको यहाँ पर जो है बने रहना है हमारे साथ में भूती most most important है किसे 457 के विद्रों की सबसे कमजोर कड़ी के रूप में किसे देखा जाता है तो यहाँ पर देखा जाता है बहादूर शाहा को नेक्स फिर हमारे सेसन का question है कि 857 के विद्रों के सफलता के बाद में मुगल बाशा बहादूर शाह सैकिंड को कहां वे किसने गिरफतार किया रंगुन में कर्णन नील ने ग्वालियर में लेफटी नेट हटसन ने ब्रेली में जेम्स आउटरम ने या फिर हुमायू की कब और लेफटी नेट हटसन ने तो यहां पे जो है 858 के विद्रों की ऐस सफलता के बाद में मुगल बाशा फादूर शाह सैकिंड को हैंना इन्होंने कहां में किसे किसने गिरफतार किया तो वह हुमायू की कबर के पास में और लेफटी ने इनको गिरफतार किया था ठीक है सो वहे कौन सा विडिटी श्यना पती था जिसकी थार सुसतावन के विदरों को दबाने में महतपूर्पूर्पूर्भूमी का थी तो बच्चा यहां पर होगा कैम्प वेल तो आपको बने रहना है खटा-खट तरीकी से वेडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो सब्सक्राइब कर दो बिल्कुल भी ठीक है अगर नहीं करेंगे ना तो छोड़ूंगी नहीं आप लोगो ठीक है अब यहां पर क्यूशन नहीं रहें जो बेसिक लेवल के थे अब यहां पर हार्ट कंटेंट आने लगा हर एक्जाम में ठीक है तो आपको हार्ट कंटेंट के अग्वर्डिंग यहां पे तयारी करने हैं तो यहां पे होगा भई मदराज ठीक है कुछ student ऐसे होंगे कि वीडियो को देखते कुछन देखते इसकिप कर गए होंगे कि यह कि अधिकारी हुरोज ने कहा भारति करंदी कारियों में यह अकली मर्द है नाना शाह आयब तात्या टोपी लक्ष्मींबाई या फिर कुवर सि किसकी वीरता से परभावित होकर बिर्टिशेडनिय अधिकारी हिरोज ने कहा भारती करुंती कार्यों में यह एक अकेली मर्द है यानि कि बात किसकी हो रही है लक्समी बाई जी की तो बिल्कुल भाई सी उप्शन यहां पर हमारा क्रेक रांसर बनेगा और इसी यहां पर नाम पर जो है आपको यहां पर थमसब कर देना है और लाइक शेयर सब्सक्राइब आप करते रहिएगा अपने अगॉर्डिक ठीक है नेक्स रिमिकित में से किस पर कुछ इतिहास कार हो है ठार्थ सुतामन के विद्रों के दोरान अंग्रेजा के साथ मिलकर शड़ियंत रचने का आरोब लेगा है बचा यहां पर क्या जिनत मेहन ने यहां पर मौलवी एहमदुला ने यह पर कुछ इतिहास कार हुए थार सुतामन के विद्रों के दोरान यह पे अंगरोजों के साथ में मिलकर उन्होंने सड़ी अंतर रचा भाई इस तरी के चलते रहते हैं जाना कि उसके साथ चलो वाँ पर इंतर चलो उसके पास जाओ वाँ ऐसा ठीक है जलता रहता है तो यह यह जिनत महनने किया तक इसने जीनत महल लेंगे, एक और जो है, यहां पर परंपरा चलती आ रही, इस तरह से एक दूसरे के सामने क्या करना वही, क्या करना शड़ियन तरह चने वारा ठीक है, उश्या बगदा ठीक है, चलिए, नेक्स ते फिर, महारानी विक्टोरिया नहीं भारती है, पर शाषन को ब्रे करेक्ट आंसर बनेगा कि महारानी विक्टोरिया नहीं भारती परशाषन को ब्रेटिस साज के नियंतरन में लेने की गोश्णा कब की थी वच्चा, एक नॉम्बर ठारसो ठावन में की थी, यह बिल्कुल हमारा यहां पर करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है, नेक्स ते ठारसो पर आंसर क्या होगा, गोर्खा, शीक, पंजाबी, उत्तर प्रांथ से, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, भारती सवतंता आंदोलन का सरकारी इतिहास कार था, भई, कौन था, आर्शी, मजूमदार, ताराचन, वीडी, शावरकर, या फिर एस एन, सेन, तो भारती सवतंतर पर आंदोलन का सरकारी इतिहास कार था, यहां पर, तो वो थे, यहां पर कौन भाई, एस एन, शेन, ठीक है, चलिए, नेक्स फिर हमारे सेसन का क्यूशन है कि, मंगल पांडे कहां के वीपल्व से जुड़े हैं, बेरकपूर, मेरड, डेली, या फिर इन में से कोई नहीं, तो मंगल पांडे कहां के वीपल्व से जुड़े हैं, तो हम यह पर बात करे हैं, बेरकपूर से, मंगलपांडे, ओके, बेरकपूर की वीपल्व से जुड़े हुए हैं, निम्लिक इतमें से कौन इलाबाद में 457 की संगराम का नेता था, नालाशाहिबा, अजिमूर्ला, तात्या टोपिया फिर मौलविल याकत अली तो इन में से कौन इल्हाबाद में 357 की संगराम के नेता थे बच्चा तो क्रेक्ट आंसर होगा हमारा मौलविल याकत अली ठीके D option बिलकुल क्रेक्ट आंसर होगा तो हम बात करें यहाँ पे बिर्टेन की प्राइम मिनिस्टर की तो वो थे यहाँ पे लाड़ पामिस्टर ठीके D option बिलकुल क्रेक्ट आंसर होगा हमारा ठीके चलिए फिर नेक्स्ट क्यूशन है फिर तो यहाँ पे किया है किसने बाई नामधारी शिखोने तो B option बिलकुल करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा होगा चलिए नेक्स रे फिर किस प्रख्यात भारते इतिहास कार ने थार सो सतावन इश्व की करांती को करांती नहीं माना है ताराचंद ने या फिर सेंड ने या फिर मजूमदार ने फिर सावर करने आर्षी मजूमदार यह इनोने यहाँ बात करते हैं यहाँ पे जो 257 आयोग ق करांती नहीं माना इन में से कौन सा आयोग 357 का विद्रोह दमन के बाद भारती फोस के नव गठन से संबन दीते बच्चा तो क्रेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पे पील आयोग ठीके बी ओप्शन राइट आंसर होगा नेक्स फिर क्यूशन है कि 357 के विद्रोह को किस उर्दू कवी ने देखा था मीर तकी मीर जोग मिर्जा गालिव या फिर एकबाल 357 के विद्रहों को किस उर्दू कभी ने देखा था यहाँ पे होगा मिर्जा गालीब तो यहाँ पे हमारा स्टी उप्शन क्रेक्ट आंसर होगा नेक्स फिर्टूशन है निम्रकित में से कौन 357 के विद्रहों में अंग्रेज होगा सबसे कटर दुश्मन था चलिए तो यहाँ पे हमारा जो है क्रेक्ट आंसर क्या बनेगा यहाँ तावन के विद्रों में अंग्रेजियों के सबसे बड़े कटर दुश्मन थे और मोल्वी एहम एहम दुल्ला शाहा चलो भई जो भी होगा हमें क्या लेगा चलिए हमें तो बस याद करना है ठीक है यह तो मर गें लेकिन हमारे सिर्फ पर हाथ दुलिगे कि तुम हमको याद करो है ना भी याद कर लो है ना हो जाएगा आपका अधार जगदीसपुर के राजा कौन थे बाई तो 157 में किसने इलाबाद को आपाद कालीन ले बनाया था बई तो यहाँ पर होंगे लाड केरिण ओक के इन्होंने यह जो है 157 में इलाबाद को आपाद कालीन मुख्यान ले बनाया था है गड़करी विद्रोट 344 का केंद्र क्या धावच्चा बिहार शरीफ कोहलापूर सूरत या फिर सिलहत तो गड़करी विद्रोट 344 का केंद्र था कोहलापूर ठीक है तो B option हमारा यहां पे correct answer होगा नेक्स फिर हमारे सेशन का question बनेगा की भारत के पर्थम 37 संग्राम का मुख्य तातकाली कारण था तो बच्चा बारत की पर्थम 37 संग्राम का मुख्य तातकाली कारण किया था तो बता रहा है यह question जो है मेरी तरफ से ठीक है आपको यहां पे जो है homework रहा और इस question का correct answer आप बताएंगे नीचे comment box में ठीक है चलिए next question है कि किस इतियास कारण ने लिखा तथा कतित पर्थम रास्ते संग्राम नहीं रास्ती और नहीं संग्राम ने तो यह किस ने लिखा भाई मजूमदार से इन सावर कर या फिर इन में से कोई नहीं तो यह लिखा है यहाँ पर आरसी मजूमदार जी ने ठीक है इस तरह से आप यहाँ पर एक बार और question देख लीजिए चलिए ठीक है और यह जो है यहाँ पर वर्ष स्टावन के विद्रों के संदर में इन में से जो है किसी उसके मित्रे ने धोका दिया तथा जिसे अंग्रेजे दुवारा बंदी बना कर मार दिया गया तो यहाँ पर नाना शाहिब कुवर सिंग खान बहादूर खान या फिर तात्या टोपे यह कैसे अप नीची होगी कुषया आपके चलो देखते हैं यहाँ यहाँ पर तो हमारा नसर बनेगा ना इस कुष्या है तो इसका correct answer बनेगा बच्छा तात्या टोपे ठीक है तो चलिए फिर यहां पे हम थोड़ा इसको अगर देखते हैं अब यहां पे अपनीची हो चुके हैं क्यूशन आपके यहां पे कुछ कुछ और बचे हो हैं पीडियाफ सही से करने पड़ेगे ठीक है फिर नेक्स नेक्स पार्ट में देख लेंगे इसको ठीक है अब यहां पे यह पीडियाफ यहां पे जो है मैंने चेक करके नहीं की दिसायर पीडियाफ में कुछन थोड़ा डाउन है चलो कोई बात नहीं यहां पे है एक अच्छे सीरियल नहीं पे सेर्लाइज में हम इसको लगाएंग से आप जो है अब यहां पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ठारा सो सतावन की क्रांती हमने इस पेसल यहां पे पचास कुछन तो आपको करा दिया है और जो बचे आपके पचास कुछन वो नेक्स पार्ट में आ जाएंगे ओके सारे कुछन हमने यहां पे तब तके लिए सो थैंक्स फोर रोजिंगी इस स्टेडी और बाबाई